मैं ससक्त मन्च को प्रडाम करता हूं और इस सभागार में उपस्तित समस्त विशिष्ट जनों को भी विशिष्ष प्रडाम करता हूं मैं बेत्र कासमणी जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मुझे अलीगर से मंगबाया गया है और आप ये भी जानते हैं कि अलीगर ताले और तालियों का सहर है लेकिन मेरा अपना मानना है कि ताले का महत तब तक नहीं होता जब तक की तालियों का साथना और एक विशेश सादुबात के पात्र हैं हमारी मात्र सक्ति चोकि ये महा मात्र सक्ति का बंदन अभिननन मा भगबती के रूप में उनकी पूजा अर्चना के लिए ये समर्पित होता है और ये बड़ा सोभाग्य का देबस है कि आज इससे बड़ा नारी ससक्ति करना हो नहीं सकता कि आज इस कारक्रम की सेंगोजी का भी डॉक्टर अंजना कुमार जी और संचाली का भी कारक्रम की सर्ता जी मैं उनको प्रणाम करता हूँ बास्तम में ये बड़ा सौ भाग्डी की बात है मैं चार पंक्तियों के माध्यम से आप से जुड़ने का प्रयास कि हमारा चरित देखे चार चीज़ों पर मानब जीवन आधारित है मेरा अपना मानब कि हमारा चरित आचरण और संसकार एवं समर्पन कैसा होना चाहिए चार पंक्तियों के माध्यम से मैं क्याने का प्रयास बहुत बहुत सौ आगत है चरित, आचरण, समर्पन और संसकार, चार पंक्तियों के माध्यम से सिया रामसा चरित मरे यादावान हो ऐसी कामना हम सब ऐसे बने हैं सिया राम सा चरित मरे यादावान हो मात गंगा सा पभित करूणा निधान हो सिया राम सा चरित मरे यादावान हो मात गंगा सा पभित करूणा निधान हो द्वस्ति रंगे के साथ स्वर्ग प्रस्थान हो ऐसी भावना ऐसी कामना ऐसा समर्पन होगा तो हमारा राश्ट कभी भी भूका नहीं मर सकता किसी के सामने हाथ नहीं पहला सकता ससक्त भारत अखंड भारत रहेगा हमारा भारत ससक्त था अखंड है अखंड रहेगा और मैं चार पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि हम लोग जो स्वप्न देख रहे हैं वो कैसे पूरा होगा कि बही राश्ट स्टेश्ट वा सरवत्र महान होता है जहां पूजा पद्धिती एक ही बिधान होता है कि भई राष्क स्टेश्ट बा सरवत्रमाहन होता है जहां पूजा पद्धिती एक ही बिधान होता है वो माटी चन्नन पूजनिये बन जाती है जहां पर रणवीनों का बलधान होता है जहां पर वनजीनों का देखान होता है और मैं एक बात जिहादी मानसिक्ता को साबधान करने चाता हूं सचेत करने चाता हूं कि मजहभी उनमाद में प्यार की बातें करते हैं कि मजहभी उनमाद में प्यार की बातें करते हैं तीर और नाही तलबार की बातें करते हैं यदि आच आजाए मा भारती की अस्मता पर फिर हम प्यार नहीं अंगार की बातें करते हैं पर साथियो जैसा की मैं बता चुका कि मैं अलिगर्ट से आया हूँ ताले तालियों का सहर है तो ताले तालियों का भी अपना एक महत्त होता है तालियों का बिसेस महत्त होता है कब सम्मिलन में और एक बिसेस महत्त और बढ़ गया हमारे साथ कि दोदो मात्र सक्ती के साथ सेंगोजन और संचालन के साथ आज जो बिसेस्ट अद्यक्स्ता के रूप में जो ब्राजमान है जगमग जी तो उनके अध्यक्स्ता के रूप में हमारा ये कारकम और अधुत जगमग हो जाता है एक बार जोड़दार तालियां राश्टे कभी पुरी जगमग जी के लिए भी मैं चार पंक्तियां इस सुन्दर भब्ब आउजन के लिए कभी आए हैं दूर से आपके निवेदन पे कभी आए हैं दूर से आपके निवेदन पे प्रैम प्रीत प्यार के गीत गुन गुनाईए कभी आए हैं दूर से आपके निवेदन पे प्रैम प्रीत प्यार के गीत गुन गुनाईए कि बातिवत कभी गण मंच पे बिराज मान, मान सम्मान कर तालियां बजाईए, मान सम्मान कर तालियां बजाईए, बहुत बहुत आभार आपका, और देश की समस्याओं को कभी गण उठा सकें, यह जो जितने भी मंच पर कभी हैं, हमारे छोटा भाई, योगे इनरसुन रियाल जी, जो कि मुझे केई बरसों बात समभाग्य प्राप्त हुआ, कि भाई के दर्सन हुए, तो मैं कहना चाहता हूँ, यह राश्टिय और अंतरराश्टिय स्तर के वुका भी कभी गवित्री हैं, जो अपनी समस्या के साथ साथ, द दसन भी रहती हैं, तो मैं कहना चाहता हूँ, कि देश की समस्याओं को कभी गण उठा सकें, कि देश की समस्याओं को कभी गण उठा सकें, समर्थन कर होसला आप बढ़ाईए, और कभियों की बारी संसद तक पहुंच सके, एक बारे जो रिदार तालियां बजाईए, साथ वाव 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 क्या कहने हैं वाव बहुत सुन धर्म और देखिए मैं हास्वेंग रोज का कभी हूँ अपना कवता धर्म कभी धर्मज भी जरूर नभाऊंगा मैं आज जो बर्तमान इस्तिती है देखने सुनने में आया है कि हमारे कस्मीरी पंडित हिंदु भाई कस्मीर से फिर पलाइन कर रहे हैं ऐसी इस्तिती क्यों आई क्यों आई सीदे मैं सीदे सीदे कहना हो चाहता हूँ कि के सरी की क्यारियों में लगे उगरबादी पौधे कि सीदे सीदे चंद के माद्य हम से कि के सरी की क्यारियों में लगे उगरबादी पौधे अब तो पौधों की खुदाई इस प्रकार हो कि ना कोई अलाप हो ना कोई बिलाप हो सीमा पारटियों पर गोलों की बोचार हो सीमा पारटियों पर गोलों की बोचार हो जो चाहते हैं फिर से देश का विवाजन हो जो हमारे देश का खाते हैं और हमारे देश में ही गद्दारी करते हैं उनको सीधर सीधे सुनाती सुना जो चाहते हैं फिर से देश का भिवाजन हो ऐसे गद्दारों को म्रतु दंड तयार हो ना कोई सांती बारता हो ना कोई ब्यभार हो उग्रबाद मिटाने को युद्धगार पार हो उग्रबार मिटाने को युद्यार पार हो कि किस सोच में पड़े ओटो नीद से जवानो मात भूमी आज भीरो तुम को पुकारती कि रक्त रंज थो रही है भूमी आज देश की दुस्मनों को सीमा से अविलल कारती कि बेरती ही हो ना जाए बीरों की शहादत कहीं उटो देश की रक्षारत कहती मा भारती और जननी के दूद का भी करज अब चुकाना है रक्त से तिलक करो गोलियों से आरती रक्त से तिलक करो गोलियों से आरती और सीरे सीरे एक बात वर कहना चाहता हूं कि सुन बेटा पाकिस्तान बाप तेरा हिंदुस्तान अब कै उठेगा सिर तेरा कट जाएगा और पाक ना ना पाक कर नियत को साप कर बादलों की भाती तु भी यूँँ चट जाएगा तु मानपता को छोड़ दे घुसपैट चोड़ दे तु मानपता को ओड़ ले घुसपैट चोड़ दे बरना लासों से तेरा पाक पट जाएगा अरे कई बार कर लिए अब बार कर देख दुनिया के नकसे से पाक घट जाएगा और बंदे मातन की बात कहते हुए मैं अपनी बाणी को ब्राम देना चाहता हूँ क्यों कि सगवियों की संक्या आदेक है यह हमारा देश दुरभागे से भारत माता की जै बोलने पर भी पाबंदी लगाई गई तथाकतित कूछ नेताओं ने कुछ सरकारों ने बंदे मातन गीत को भी तथाकतित लूप से उस पर प्तवन लगाने का प्यास किया मैं कहना चाहता हूँ बंदे मातरम है क्या आठ पंतियों के मातरम ज्यानी भी बंदे मातरम बिज्यानी भी बंदे मातरम के ज्यानी भी बंदे मातरम बिज्यानी भी बंदे मातरम भगवानी भी बंदे मातरम एमानी भी बंदे मातरम भारत की सीमा पर प्रहरी खड़ा है बन्ने मातरम मस्तक की हर बिंदिया में जड़ा है बन्ने मातरम भारत की पाबन भूमी को मिलकर शीश नवाएंगे बन्ने मातरम गाएंगे सब बन्ने मातरम गाएंगे असभाक उल्ला विस मिलने भी गाया बन्ने मातरम क्या कहने हैं? बाकुल्ला बिस्मिल ने भी गाया बन्दे मातरम सुभाशन्र सिखर को भी भाया बन्दे मातरम बगत्सिय के चोले ने भी पूजा बन्दे मातरम संसद के गल्यारों में भी गूजा बन्दे मातरम बगत्सिय के चोले ने भी पूजा बन्दे मातरम संसद के गलियानों में भी गूजा बंदे मातरम गीता बेद पुराणों में भी रहता बंदे मातरम गंगा यमना की धारा में बहता बंदे मातरम भारत ता सोने की चड़िया इसको शेर बनाएंगे बंदे मातरम गाएंगे सब बंदे मातरम गाएंगे क्या बात है बंदे मातरम गाएंगे सब भाँ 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 भाँ